Hey guys, welcome our youtube channel study with devbhoomi. Friends, आज हम वीडियो में देखेंगे जो भी भारत की और विश्व की प्रमुख झीलें हैं उनको देखेंगे। गाइस देखिए, इससे आप एग्ज़ाम में आपको एक ना एक क्वेश्चन देखने को मिल ही जाता है। जैसे भारत की खारे पानी की झील हो गई, या भारत की सबसे बड़ी लैगून झील हो गई, या मीठी झील हो गई, या विश्व की सबसे बड़ी झील या गहरी झील। तो इस टाइप से जो है एक नंबर का क्वेश्चन आपको किसी न किसी एग्ज़ाम में देखने को मिल ही जाता है। तो गाइज़ ये डिस्क्रिप्टिव है, आपको ये थ्योरी कल मिलेगी ये वीडियो। उसके बाद आपको अगली वीडियो जो मिलेगी वो मिलेगी ऑब्जेक्टिव, यानी इसको हम बाद में ऑब्जेक्टिव देखेंगे। इससे क्या आपकी तैयारी और बेहतर हो जाएगी। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। बात करते हैं झीलों की। तो गाइस देखिए, झील आप सभी जानते हैं एक अवरोध के कारण, ठीक है, अवरोध के कारण एक गहरा गड्ढा जहाँ पे काफ़ी मात्रा में जो है वो पानी एकत्रित रहता है, उसको क्या बोलते हैं, झील बोलते हैं। देखिए झील डेल्टा भी होते हैं, लेगून भी होती हैं। तो विश्व में अधिकांश झीलों का जो निर्माण हुआ है वो हिमानीकरण से हुआ है, ठीक है, किससे हुआ है, हिमानीकरण द्वारा हुआ है। अब जो झीलों का अध्ययन होता है उसको क्या बोलते हैं, लिम्नोलॉजी। क्या कहते हैं उसको, लिम्नोलॉजी। डेल्टा झील जो होती है, ठीक है, डेल्टा झील की बात करें तो कांप के अत्यधिक जमाव से नदियों एवं सागरों का जल झीलों के रूप में अवरोध हो जाता है, जिसे डेल्टा झील कहते हैं। उसके बाद आती है लेगून झील। देखिए लेगून शब्द का जो अर्थ होता है ये होता है समुद्र के समीप, ठीक है। लेगून का जो अर्थ होता है वो होता है समुद्र के समीप, ठीक है। अगर लेगून की बात करें तो लेगून का अर्थ होता है समुद्र के समीप। तो समुद्री तटीय भागों में समुद्री लहरों द्वारा रेत पदार्थों का जमाव कर देने से अवरोधक बन जाते हैं और सागरों का जल एक झील के रूप में अलग दिखाई पड़ता है। ऐसी झीलों को लेगून झील कहते हैं। अब देखिए गाइस, आपको या तो लेगून झील मिलेगा या अवरोधक झील मिलेगा। कभी-कभी एग्जाम में आपको अवरोधक झील भी मिल जाएगा, इसलिए कंफ्यूज ना हो, लेगून झील और अवरोधक झील एक ही होती हैं। अब देखिए भारत की सबसे बड़ी लेगून झील कौन सी है, चिल्का झील, ठीक है। ये कहाँ पे स्थित है, ये उड़ीसा में स्थित है। बात करें भारत की मीठे पानी की जो सबसे बड़ी झील है वो कौन सी है, बुलर झील। बुलर झील कहाँ पे है, ये जम्मू कश्मीर में है। भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील की बात करें तो सांभर झील जो राजस्थान में। अब देखिए यहाँ से दो, दो कन्फ्यूजन होता है बच्चों को कि भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील, तो अधिकतर बच्चे जो है वो चिल्का झील को लगा देते हैं, ठीक है, जो गलत है। देखिए भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील है वो सांभर झील है जो राजस्थान में है। अगर लैगून की बात करता है कि भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लैगून झील कौन सी है, तो आपका आंसर होगा चिल्का झील, जो कहाँ पे स्थित है, ओडिशा में। अब देख लेते हैं भारत की कुछ महत्वपूर्ण झीलें जो एग्जाम में पूछी जाती हैं। देखिए लोनार झील, ये कहाँ पे है? ये महाराष्ट्र में स्थित है। क्वेश्चन इस तरह से आता है कि किस ज्वालामुखी की उत्पत्ति जो है वो, किस झील की उत्पत्ति जो है वो ज्वालामुखी क्रिया से हुई है, तो आपका आंसर होगा लोनार झील, जो कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। अगला क्वेश्चन है लोकटक झील, ठीक है, ये भी काफ़ी पूछी जाती है कि लोकटक झील जो है ये कहाँ पर स्थित है, तो ये है मणिपुर में। कहाँ पर स्थित है? मणिपुर में स्थित है। दूसरी है पुलिकट झील, ठीक है, पुलिकट झील की बात करें तो पुलिकट झील जो है तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश की जो सीमा है उस पर स्थित है। लेकिन अगर दोनों ऑप्शन में मिल जाते हैं आपको कि पुलिकट झील कहाँ पर स्थित है, तो आपका आंसर तमिलनाडु होगा, क्योंकि इसका लगभग सेवेंटी से एट्टी परसेंट भाग जो है वो तमिलनाडु किसी मतलब तमिलनाडु में आता है और आंध्र प्रदेश में जो है लगभग बीस परसेंट भाग आता है। तो आपका पुलिकट झील पूछता है तो आपका आंसर होगा तमिलनाडु। उसके बाद है वेम्बनाड झील, ये भी काफ़ी पूछी जाती है, ये केरल में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? केरल में। देखिए भारत में झीलों का जो शहर कहा जाता है वो किसको कहा जाता है? श्रीनगर को, ठीक है, श्रीनगर को भारत में झीलों का शहर कहा जाता है। अगला है गाइज, देखिए विश्व की सबसे ऊंची झील, काफ़ी क्वेश्चन रिपीट भी होता है गाइज ये। तो विश्व की सबसे ऊंची झील कौन सी है? टिटिकाका झील। कौन सी है? टिटिकाका झील, जो बोलीविया में है। बोलीविया कहाँ पे है? दक्षिण अमेरिका में। देखिए इसकी जो समुद्र तल से ऊंचाई है वो बारह हज़ार फीट है। कितनी है? बारह हज़ार फीट। गाइस कहीं कहीं आपको ये मीटर में भी देखने को मिलेगी। तो जो इसकी जो जो समुद्र तल से ऊंचाई ये काफ़ी कम पूछी जाती है। बाकी इसका जो देश है और मतलब कहाँ पे स्थित है, ठीक है, किस महाद्वीप में स्थित है या ठीक है किस देश में स्थित है, ये ज़्यादा पूछा जाता है। तो आप समुद्र तल से ऊंचाई को इतना मायने ना रखें। उसके बाद है एशिया में विश्व की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित खारे पानी की झील है, ठीक है, एशिया की बात चल रही है यहाँ पर। एशिया में विश्व की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित खारे पानी की झील है पैंगोंग झील, ठीक है, जो लद्दाख एवं तिब्बत में स्थित है। कितनी ऊंचाई पर है ये? तो चार हज़ार दो सौ सड़सठ मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। अगला है विश्व की खारे पानी की सबसे बड़ी झील। तो देखिए विश्व की खारे पानी की जो सबसे बड़ी झील है यह है मृत सागर झील। कौन सी है? मृत सागर झील, जो कहाँ पे स्थित है? ये इजराइल में स्थित है। कहाँ पे है? इजराइल में। अब देखिए समुद्र तल से इसकी गहराई की बात करें तो 1290 फीट है। अगर मीटर में बात करेंगे तो लगभग 440 मीटर है। उसके बाद है क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व की सबसे बड़ी झील। तो देखिए क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व की सबसे बड़ी झील है कैस्पियन सागर। कौन सी है? कैस्पियन सागर। और गाइज इसके क्षेत्रफल की बात करें तो इसका क्षेत्रफल है सैंतीस अट्ठारह डबल जीरो, ठीक है, तीन लाख इकहत्तर हज़ार आठ सौ वर्ग किलोमीटर, ठीक है, तीन लाख इकहत्तर हज़ार आठ सौ वर्ग किलोमीटर। इसकी स्थिति की बात करें तो यूरेशिया, ठीक है, कहाँ पे स्थित है ये? यूरेशिया में स्थित है। अब देखिए जो विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील वो भी कैस्पियन सागर ही है, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व की सबसे बड़ी झील भी कैस्पियन सागर है और विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की, ठीक है, खारे पानी की झील भी कैस्पियन सागर ही है। अगला है विश्व की सबसे गहरी झील, तो यह है गाइस बैकाल झील, जो साइबेरिया रूस में है। कहाँ पे है ये? साइबेरिया रूस में है। इसकी गहराई गहराई की बात करें तो चार हज़ार सात सौ फीट गहरी है ये। विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील की बात करें तो यह है सुपीरियर झील। कौन सी है? सुपीरियर झील। कहाँ पे स्थित है ये? उत्तरी अमेरिका में। देखिए विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील आ गई एक क्वेश्चन, कैस्पियन सागर है, ठीक है। विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? कैस्पियन सागर है। अगला है ग्रेट लेक्स, ठीक है, ग्रेट लेक्स, तो ये उत्तरी अमेरिका में है। ये ताज़े पानी की झीलों का समूह है। अगर क्वेश्चन आता है कि ताज़े पानी की झीलों का समूह है तो आपका आंसर होगा ग्रेट लेक्स। ये कहाँ पे है? उत्तरी अमेरिका में जो है ये स्थित है। देखिए इसमें जो शामिल झीलें हैं सुपीरियर, मिशिगन, ह्यूरोन, इरी वे ओंटारियो। देखिए मिशिगन हो गया, ये ह्यूरोन, इरी वे ओंटारियो, ये कहाँ पे है? यूएसए में है। अगर इनकी स्थिति पूछ लेता है तो यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका में ये स्थित है। बात करता है झीलों की वाटिका किसको कहा जाता है, तो ये कहा जाता है फिनलैंड को, ठीक है। फिनलैंड को जो है वो झीलों की वाटिका कहा जाता है। इसमें लगभग एक लाख अट्ठासी हज़ार झीलें शामिल हैं। अगला है इरी झील। इरी झील संयुक्त राज्य अमेरिका की सर्वाधिक प्रदूषित झील है। इरी झील जो है ये संयुक्त राज्य अमेरिका की सर्वाधिक प्रदूषित झील है। तो गाइज ये थे झील से संबंधित मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। इसके बारे में जो इसके थोड़ा मल्टीपल, मल्टीपल क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव, वो भी देख लेते हैं, क्योंकि इससे क्या होगा आपकी तैयारी और जल्दी हो जाएगी। तो चलिए इससे रिलेटिव जितने भी मल्टीपल क्वेश्चन हैं वो एक बार हम देख लेते हैं। तो गाइस देखिए <clears throat> अब इसके महत्वपूर्ण क्वेश्चन है भारत एवं विश्व की झीलों से। तो पहले आपने थ्योरी देखा, अब जो है ऑब्जेक्टिव देख लीजिए। इससे क्या होगा, आपके क्वेश्चन जो है वो पूरी तरह से तैयार हो जाएंगे और इस झीलों से, इन क्वेश्चन से हटके कोई क्वेश्चन भी नहीं आता है। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विश्व की सबसे बड़ी झील है? तो गाइज ये कौन सी झील है? कैस्पियन सागर, ठीक है, ये विश्व की सबसे बड़ी झील है। अगला है गाइज, विश्व की सबसे बड़ी मीठे जल मीठे मीठे जल की झील है? तो गाइस ये है सुपीरियर झील। कौन सी है? सुपीरियर झील। अगला क्वेश्चन है, कौन सी झील विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है? तो गाइस ये है बैकाल झील। कौन सी है? बैकाल झील। अगला क्वेश्चन है, विश्व की सर्वाधिक लवणता वाली झील है। तो देखिए गाइस, विश्व की सर्वाधिक लवणता वाली जो झील है वो है वॉन झील। ठीक है, आप याद रखेंगे ये तुर्की में है। ठीक है, क्वेश्चन आता है किस देश में स्थित है, तो आप याद रखेंगे वॉन झील जो है ये तुर्की में है। ये विश्व की सर्वाधिक लवणता वाली झील है। अगला है, समुद्र तल से सर्वाधिक नीची झील है। तो देखिए समुद्र तल से तल से जो सर्वाधिक नीची झील है यह है मृत सागर। ठीक है, कौन सी है? मृत सागर। अगला है, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील या विश्व की सबसे ऊंची झील या निम्नलिखित में से कौन सी झील हनीमून लेक कहलाती है? तो गाइज ये कहलाती है टिटिकाका झील। कौन सी है? टिटिकाका झील। अगला है, विश्व की सबसे बड़ी खारे जल की झील है। तो देखिए विश्व की सबसे बड़ी जो खारे जल की झील है वो है कैस्पियन सागर। कौन सी है? कैस्पियन सागर। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी झील खारे पानी की झील नहीं है? तो गाइस देखिए खारे पानी की जो झील नहीं है ये है बैकाल झील। ठीक है, ये बैकाल झील है। ठीक है, कैस्पियन सागर हो गई, ग्रेट साल्ट लेक हो गई, वान झील जो हो गई, ये है खारे पानी की, लेकिन बैकाल झील जो है ये मीठे जल की झील है। अगला है, निम्नलिखित में से किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? तो गाइस ये कहा जाता है फिनलैंड को। ठीक है, फिनलैंड को जो है हजार झीलों की भूमि कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, अफ्रीका महाद्वीप में निम्न में से कौन सी झील भूमध्य रेखा पर स्थित है या भूमध्य रेखा के पास स्थित है? तो गाइस ये है न्यासा झील। ठीक है, न्यासा झील जो है ये अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। ठीक है, और भूमध्य रेखा पर और भूमध्य के पास लगभग। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है। ठीक है, देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी रिपीट भी होता है। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है, तो गाइज ये है विक्टोरिया झील। ठीक है, कौन सी झील है? विक्टोरिया झील। अगला है, निम्नलिखित झीलों को क्षेत्रफल की दृष्टि से सही अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अवरोही यानी, ठीक है गाइस, इसमें आपने घटते हुए क्रम बताना, अवरोही मतलब घटता हुआ। तो गाइस देखिए सबसे पहले है इसमें सुपीरियर, कौन सी आएगी पहले नंबर पे? सबसे पहले आएगी सुपीरियर झील आएगी सबसे पहले नंबर पर सुपीरियर। उसके बाद है विक्टोरिया, उसके बाद है बैकाल, उसके बाद है ग्रेट वियर। ठीक है, तो क्रम इसमें कौन सा सही होगा? ऑप्शन ए वाला, ठीक है, सुपीरियर, उसके बाद विक्टोरिया, उसके बाद बैकाल और उसके बाद ग्रेट वियर। तो ये है अवरोही क्रम में व्यवस्थित, ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि से अवरोही क्रम में व्यवस्थित। तो गाइस ग्रेट वियर सबसे लास्ट में, उसके बाद दूसरे नंबर बैकाल, ठीक है। अवरोही आप समझते हैं कि पहले बड़ा उसके बाद छोटा, तो सबसे बड़ी जो है इसमें सुपीरियर आएगी चौथे नंबर पे, ठीक है, शुरू में, तो ये उसके बाद आएगी विक्टोरिया, फिर उसके बाद बैकाल, फिर ग्रेट वियर। अगला है भारत की सबसे बड़ी अवरोधक झील है, ठीक है, अवरोधक झील या आपको मिलेगा लैगून झील, ठीक है, अवरोधक झील या लैगून झील। तो भारत की सबसे बड़ी अवरोधक झील कौन सी है गाइज? तो ये है चिल्का झील, ठीक है। चिल्का झील कहाँ पे है? ये उड़ीसा में। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से झीलों झीलों का, ठीक है गाइज, ये थोड़ा टाइपिंग में गलती हो गई है, झीलों झीलों का अध्ययन कहलाता है। तो देखिए झीलों का जो अध्ययन कहलाता है ये कहलाता है निम्नो सॉरी लिम्नोलॉजी, ठीक है, लिम्नोलॉजी क्या है? ये झीलों का अध्ययन है। अगला है गाइज भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है, ठीक है, तो भारत की मीठे पानी की जो सबसे बड़ी झील है वो है बुलर झील। बुलर झील कहाँ पे है? ये जम्मू कश्मीर में है। अगला है भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील है। तो देखिए भारत की खारे पानी की जो सबसे बड़ी झील है यह है सांभर झील, ठीक है, ये कहाँ पे सांभर झील? राजस्थान में। अगला क्वेश्चन है गाइज किस झील का निर्माण ज्वालामुखी क्रिया से हुआ है? ये क्वेश्चन काफ़ी रिपीट होता है गाइज। तो किस झील का निर्माण ज्वालामुखी क्रिया से हुआ है? तो गाइज ये हुआ है लोनार झील, ठीक है, लो, लोनार झील जो है ये ज्वालामुखी क्रिया से बनी है। ये कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। आज का अंतिम क्वेश्चन देख लेते हैं गाइज। आज का अंतिम क्वेश्चन है लोकटक झील भारत के किस राज्य में स्थित है? तो देखिए लोकटक झील जो है ये मणिपुर राज्य में स्थित है। तो गाइज ये थे झील से थ्योरी और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपके आने वाले किसी भी एग्जाम में, चाहे वो स्टेट का एग्जाम हो चाहे सेंट्रल का एग्जाम हो, उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम उत्तराखंड से रिलेटिव और जीके से रिलेटिव, सामान्य हिंदी से रिलेटिव जो है वीडियो अपलोड करते हैं। तो चलिए गाइस मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।